shabana azmi हैं, ये javed akhtar जी हैं, naseeruddin shah हैं, ये सब टुकड़े-टुकड़े गैंग की स्लीपर सेल है। अच्छा, आप बताओ, कन्हैया कुमार की हत्या, ये वहां पे जो कन्हैया की हत्या हुई थी, कन्हैया लाल की,
madhya pradesh के गृह मंत्री narottam mishra ने बॉलीवुड एक्टर naseeruddin shah और शबाना आजमी पर बड़ा हमला बोला है। narottam mishra ने दोनों को टुकड़े-टुकड़े गैंग के स्लीपर सेल का एजेंट बताया है। उन्होंने भोपाल में एक पत्रकार के सवाल पर बयान दिया है। गृह मंत्री से जब पूछा गया कि शबाना आजमी गुजरात की घटनाओं पर तीखा बयान दे रही हैं, जिसके जवाब में गृह मंत्री narottam mishra ने कहा कि shabana azmi, naseeruddin shah जैसे लोग टुकड़े-टुकड़े गैंग के सदस्य हैं, जो सिर्फ बीजेपी शासित राज्यों में हुई घटनाओं पर ही हल्ला मचाते हैं, जबकि कांग्रेस शासित राजस्थान और झारखंड जैसे राज्यों में हो रही घटनाओं पर मौन रहते हैं। अब ऐसे लोगों की कलाई खुल चुकी है।
shabana azmi हैं, ये javed akhtar जी हैं, naseeruddin shah हैं, ये सब टुकड़े-टुकड़े गैंग की स्लीपर सेल है। अच्छा, आप बताओ, कन्हैया कुमार की हत्या, ये वहां पे जो कन्हैया की हत्या हुई थी, कन्हैया लाल की, गुजरात राजस्थान में, उस पर बोली थी ये कुछ? नहीं बोली थी। अभी हमारी बेटी को झारखंड में जिंदा जला दिया, बोली ये कुछ? नहीं बोली। भाजपा शासित राज्य में अगर कोई घटना हो जाए, फिर आप देखिए naseeruddin shah जी को, इनको फिर देश में रहने से डर लगेगा, फिर एक अवार्ड वापसी गैंग है वो सक्रिय हो जाएगी, वो फिर गला फाड़ फाड़ कर चिल्लाएगी। ये अपनी घटिया मानसिकता का परिचय देते हैं। इन्हें सभ्य और धर्मनिरपेक्ष कैसे कहा जा सकता है, ये विचार है। अब इन सब लोगों की कलई खुल चुकी है देश के अंदर।
वैसे गृह मंत्री जी को अभिनेता naseeruddin shah का वो बयान भी याद करना चाहिए जिसमें उन्होंने तालिबान की वापसी पर कुछ मुस्लिमों की खुशी जताने पर जमकर लताड़ लगाई थी।
हालांकि अफगानिस्तान में तालिबान का दोबारा हुकूमत पा लेना दुनिया भर के लिए फिक्र का बायस है, इससे कम खतरनाक नहीं है हिंदुस्तानी मुसलमानों के कुछ तबकों का उन वहशियों की वापसी पर जश्न मनाना। आज हर हिंदुस्तानी मुसलमान को अपने आप से ये सवाल पूछना चाहिए कि उसे अपने मजहब में इस्लाह, रिफॉर्म और जिद्दत पसंदी, मॉडर्निटी चाहिए या पिछली सदियों के वहशीपन का इकदार, वैल्यूज। मैं हिंदुस्तानी मुसलमान हूं और जैसा कि मिर्जा गालिब एक अरसा पहले फरमा गए हैं, मेरा रिश्ता अल्लाह मियां से बेहद बेतकल्लुफ है, मुझे सियासी मजहब की कोई जरूरत नहीं है। हिंदुस्तानी इस्लाम हमेशा दुनिया भर के इस्लाम से मुख्तलिफ रहा है और खुदा वो वक्त न लाए कि वो इतना बदल जाए कि हम उसे पहचान भी न सकें।